मैच का क्या अपडेट है?
Score तो देखो फटाफट, Cric Rocket पे फटाफट।
Cric Rocket download now.
तो दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका Sports Tak में और बात करेंगे इस वीडियो में virat kohli और gautam gambhir की। आपको याद होगा 2023 मई का वो किस्सा जब virat kohli और gautam gambhir आमने सामने थे, काफी आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे, दोनों टीमों के मेंबर्स जो हैं उनको अलग करने की कोशिश कर रहे थे। कट टू 2024 और ये चीजें बिल्कुल बदल जाती हैं। चिन्ना स्वामी स्टेडियम है RCB का गढ़ और उसमें gautam gambhir जो कि अब KKR का हिस्सा हैं, मेंटर नजर आते हैं virat kohli को गले लगाते हुए। फैंस जो कि काफी कुछ अलग एक्सपेक्ट कर रहे थे, उनको ये नहीं उम्मीद थी कि gautam gambhir और virat kohli एक दूसरे को गले लगाते नजर आएंगे। दोनों दिल्ली के लड़के हैं और दोनों ने चीजें जो है अलग करके पैचअप करते नजर आए थे और इसको लेकर gautam gambhir ने पहली बार जो है अपनी चुप्पी तोड़ी है। जी हाँ, virat kohli को किस तरह से उन्होंने गले लगाया था उसको लेकर Fair Play Award को लेकर वो बोल पड़े हैं। क्या कहा है और उनका क्या मानना है कि शायद उनको लगता है कि Fair Play Award की पॉइंट्स टेबल को देखा जाए तो किस तरह से KKR नीचे नजर आ रही है। उनका मानना है क्योंकि वो डगआउट का हिस्सा है तो हर बार जिस टीम के साथ होते हैं Fair Play Award में हमेशा टीम नीचे ही नजर आती है। आइए देखते हैं gautam gambhir ने चिन्ना स्वामी स्टेडियम के उस किस्से को लेकर क्या कहा अश्विन से बात करते हुए उनके यूट्यूब चैनल पर। उन्होंने कहा, ऑनेस्टली मैं आपको बताऊंगा, इस साल मैंने सोचा था कि हम Fair Play Award तालिका में शीर्ष पर होंगे, चिन्ना स्वामी में जो हुआ उसके कारण। तो उन्होंने मजाक के तौर पे कहा कि भाई जो कुछ हुआ था हम दोनों ने गले मिले तो मुझे ऐसा लग रहा था हमने कुछ अच्छा किया है और Fair Play Award में हमें शायद टॉप पर होना चाहिए जिस तरह से हम एक दूसरे के गले लगे थे। चाहे हम अंक तालिका में कहीं भी हों, कोई बराबरी का मुकाबला नहीं है, लेकिन हमें Fair Play Award में शीर्ष पर रहना है, लेकिन फिर भी हम सबसे नीचे हैं। आगे गंभीर कहते हैं, आ, किसी ने मुझे कुछ दिन पहले एक मैसेज भेजा था, उनसे उन्होंने कहा KKR वहाँ है जहाँ KKR इस समय पे है, जिस मोमेंट पर है। मैंने कहा हाँ शीर्ष में, राइट, Fair Play में। आ, मैंने कहा 10, क्या कोई ट्रॉफी है? मैंने कहा नहीं, और मुझे अभी भी समझ नहीं आया, हमने काफ़ी अच्छा खेला, पिछले 5 मैचों में हमने क्या गलत किया है? मुझे नहीं लगता कि हमने कुछ गलत किया है और अभी भी हम 10वें नंबर पे हैं। शायद ये सिर्फ इसलिए है क्योंकि मैं उस डकआउट में बैठा हूँ। आगे उन्होंने बात की कि इस तरह से जब लखनऊ सुपर जायंट्स का भी हिस्सा थे तब भी Fair Play Award के उस पॉइंट्स टेबल पे नीचे ही थी टीम। उन्होंने कहा दुर्भाग्य से अनफॉर्चुनेटली तब भी मैं बैक बेंचर था, मुझे आखिरी बेंच पर बैठाया गया। ये मेरे साथ तब से चला आ रहा है जब मैं छोटा बच्चा था और ये ऐसे ही जारी जो है। जिस क्षण मैं किसी फ्रेंचाइजी Fair Play Award के साथ वहाँ होता हूँ, हम कहाँ होते हैं, हम क्या हैं, नंबर नौ या नंबर दस। पिछले साल लखनऊ सुपर जायंट नौवें नंबर पर था, इस साल KKR दसवें नंबर पर है। तो उन्होंने ये चीज़ें कही कि आ, शायद मेरा होना डगआउट में Fair Play Award के लिए ठीक नहीं है और यही कारण है कि उनकी टीम जब भी वो किसी टीम के फ्रेंचाइज से एसोसिएटेड होते हैं वो नीचे ही होती है। लेकिन उनको लगा कि जिस तरह से चिन्नास्वामी स्टेडियम में virat kohli और उन्होंने गले एक दूसरे को लगाया था, शायद Fair Play Award में टॉप पर उनका आ, नाम होना चाहिए, उनकी टीम होनी चाहिए, जिस तरह से उन्होंने एग्जिबिट किया था, आ, जिस तरह से वो गले मिले थे, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। आपको क्या लगता है, क्या KKR को Fair Play Award में नंबर वन पर होना चाहिए जैसा gautam gambhir कह रहे हैं? आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर जाके बताइएगा, क्योंकि I love reading all your comments और अच्छा लगेगा। और प्लीज़ अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है हमारे चैनल को तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसा करने से आप बिल्कुल भी एक भी अपडेट मिस नहीं करेंगे। भाई IPL का लास्ट लेग ऑन है, क्वालिफायर वन खेला जा चुका है, एलिमिनेटर का आज बड़ा दिन है। जी हाँ, RCB और RR का मैच है। सारी अपडेट्स आपको यहाँ मिलेंगी, वेदर अपडेट आपको दे दी है, क्लियर स्काई है, तो सारी IPL से रिलेटेड, वर्ल्ड कप से रिलेटेड जितनी भी खबरें हैं इसी प्लेटफॉर्म पे आपको लगातार मिलेंगी। और अगर ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर लीजिए, शेयर कर लीजिए हमारे चैनल को, जैसा कि मैंने कहा सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।